इन सर्दियों में वो पौधे ज़रूर उगाएँ जिसमें मेरे देश की सौंधी मिट्टी की खुशबू आए। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. इस वक्त आप हमारे देश में जिधर भी नज़र दौड़ाएंगे उस सौंधी मिट्टी में आपको पीली पीली सरसों के फूल नज़र आएंगे, खूबसूरत से पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करने वाले। तो हम उगाने वाले हैं इन तीन से चार मिनट में सरसों। है ये सिर्फ तीन मिनट, लेकिन बहुत कीमती पौधा उगाने वाले हैं। उन दो से ढाई सौ रुपये के पौधे से अच्छा है कि आप ये सस्ते से पौधे उगाइए और बहुत ही कामयाब तरीके से उगाइए और बहुत सारे फ़ायदे पाइए और ख़ूबसूरत मंज़र नज़र आएंगे आपको। येलो येलो फैला हुआ सब तरफ फूलों से खिला सब्ज़ी वाला पौधा भी, फूलों वाला पौधा भी, और आपके गार्डन में आएंगे ये चहचहाते हुए से पक्षी। जी हाँ, अगर आपको याद होगा तो ये वही ग्रो बैग है। बैग क्या, ये कंपोस्टिंग वाली बोरी है जिसमें कंपोस्ट थोड़ा बहुत रह गया था। मैंने उसमें सूखे पत्ते और किचन वेस्ट निकला हुआ भर दिया हुआ था कंपोस्टिंग के लिए, और मैंने इसमें थोड़ी सी मिट्टी डाल दी हुई थी। ये सब मेरे चैनल पर है। तो मैं यहाँ पर एक मुट्ठी सरसों लाई हूँ, उससे भी बहुत कम है, लेकिन इसे बहुत ज़्यादा से पौधे तैयार हो जाएंगे। तो मैंने मिट्टी को थोड़ा सा गुड़ाई कर दिया हुआ है। तीन चार दिन से ये ग्रो बैग में मिट्टी तैयार हो रही थी। अब मुझे लगा कि इसमें बो देना चाहिए सरसों, तो मैं सरसों ही बो रही हूँ। इससे पहले मैंने शलजम के पौधे को बो, बोया हुआ है। अब मैं क्या कर रही हूँ कि मिट्टी को मैंने पहले से गुड़ाई कर रखी थी, तो थोड़ा-थोड़ा सा मिला देते हैं इस मिट्टी में। और हाँ, मैंने इस भी सब्जियाँ उगाई हैं जो, अ, शलजम वगैरह, तो मैंने देखा है कि इसको बस इस तरह से मिक्स कर देने से ये ज़्यादा अच्छी तरीके से ग्रो हो जाता है। और इसको कवर भी ना करिए, इसी तरह से ओस और धूप में छोड़ दीजिए, तो ये बहुत जल्दी जर्मिनेशन इसका हो रहा है। तो ये आइडिया आपको बहुत काम आएगा फ्रेंड्स, इसको ढकिएगा नहीं और फिर आप देखिएगा। तो हम इसमें मिक्स कर दिए हैं, अब इसमें हम वाटरिंग कर देते हैं। तो मेरे पास ये सस्ती सी बॉटल है, स्प्रेयर, महंगा सा भी स्प्रेयर बॉटल है, लेकिन फिर भी मैं ये सस्ती सी ही यूज़ करती हूँ। इन सब में मुझे बहुत आराम मिलता है। और इसमें सरसों मिला देने के बाद अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि, अ, इसमें ज़्यादा वाटरिंग ना कीजिएगा, वरना सड़ सकते हैं बीज। तो जब तक मिट्टी थोड़ी सी सूखी ना नज़र आए तब तक इसमें वाटरिंग दोबारा ना कीजिएगा। और जब देखिएगा कि आप मिट्टी ज़्यादा सूख रही है तो बहुत ही सॉफ्ट हैंड से इस पर पानी का कुछ बूंदें डालिएगा, जिससे कि जल्दी से ये ग्रो हो जाएंगे पौधे। और कुछ प्लांटर्स में भी आप डाल दीजिए, ये साइड में जिन प्लांट्स में बड़े पौधे लगे हुए हैं। और अब मैं आपके साथ शो करने वाली हूँ वो पौधे जो अपने आप ही जर्मिनेट हो गए हैं और उसमें फूल भी आने लगे। तो चलिए दिखाते हैं आपको।
इसके फूलों के साथ साथ आप इमेजिन कर सकते हैं कि अगर आपका गार्डन इन फूलों से भरा हो तो कितना खूबसूरत लगेगा। है ना, विंटर सीज़न के ये फ्लावरिंग प्लांट्स जो सीजनल हैं, थोड़े दिन में ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन आपको बहुत कुछ देकर जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए, ये ब्लू पी कितना खूबसूरत सा लग रहा हुआ है और जस्ट इसी ग्रो बैग में ग्रो हो गया अपने आप ही ये सरसों का पौधा। और इसकी पत्तियां मैं ये रिमूव करती हूँ तो सैलेड में यूज़ करती हूँ। और बस इस तरह से आप इसकी पत्तियों को रिमूव अगर करते रहेंगे खूबसूरत से सॉफ्ट सॉफ्ट पत्तों को, तो ये प्लांट आपका बुशी सा हो जाएगा। और उसके बाद इसमें फलियां बनेंगी, फूल भी आएंगे, तो ये बहुत खूबसूरत लगेगा। और साथ में जब ये ख़त्म होने को होगा तो आपको वापस सरसों देकर जाएगा। तो इस प्लांट्स को आपको ज़रूर ग्रो कर लेना चाहिए, क्योंकि ये जो पॉलिनेटर्स आते हैं इसके फूलों की वजह से, वो सब्जियों को और फूलों को ग्रो करने में बहुत हेल्प करते हैं। तो चलिए इसके पत्तों को तोड़ लेते हैं और यूज़ करते हैं। आप समझ सकते हैं कि ये ग्रीन पत्ते आपकी हेल्थ के लिए कितने अच्छे साबित होंगे। शायद आपके 200-250 से ज़्यादा ये पत्ते आपको उन दवाओं से बचा लेंगे जो आप बीमार पड़ने पर खाने वाले हैं। इन्हीं पत्तों को खाइए और अपनी हेल्थ को अच्छा बनाइए और बेकार का खर्चा दवाओं में लगाने से बचिए। और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे अच्छे से कमेंट भी कीजिए और जो गलती हो उसको माफ़ कीजिएगा। फिर मिलते हैं अच्छे से एक वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।